आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे, टीवी सीरियल्स में और मूवीज़ में इनके किरदारों को देखते हुए लोगों ने इन्हें sanskari बाबूजी का नाम दिया है। लेकिन रीसेंट खबरों के अनुसार ये रियल लाइफ में उससे बिल्कुल अलग है। इन्हें इंडस्ट्री में काम करते हुए 35 से भी ज़्यादा साल हो गए हैं। ये 500 से ज़्यादा फिल्में और 60 से 70 टीवी सीरियल्स में काम कर चुके हैं और एक ही रोल यानी कि बाबूजी वाला रोल, जहाँ पर अक्सर एक्टर्स टाइपकास्ट होने से डरते हैं, वहीं टाइपकास्ट होना, बाबूजी वाले कैरेक्टर्स निभाना इनके लिए लकी साबित हुआ कि ये 35 सालों तक इंडस्ट्री में टिके रहे। लेकिन अब इन्हें काम ढूंढने में प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि इनका नाम मी टू में आ गया है और इसके बाद कोई भी इनके साथ काम करने को तैयार नहीं है। बात करेंगे एक्टर Alok Nath की। Alok Nath की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Alok Nath बनना चाहते थे लीड एक्टर, लेकिन बन गए लीड एक्टर के बाबूजी। क्यों Alok Nath पर जिस विंता नंदा ने हैरेसमेंट का केस किया, उसके लिए Alok Nath ने कहा एक तरफा नाकामयाब प्यार। और कैसे Alok Nath का मी टू में आना Ajay Devgn के लिए बना बवाल। Alok Nath का पूरा नाम है Alok Nath झा। ये बिहार के खगड़िया से बिलोंग करते हैं, लेकिन इनकी परवरिश दिल्ली में ही हुई है। दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से इन्होंने पढ़ाई पूरी की और उसके बाद हिंदू कॉलेज से ग्रेजुएशन की। इसी दौरान वो रुचिका थिएटर ग्रुप से जुड़े रहे और उनके साथ काफ़ी प्लेस किया करते थे और तब से उन्हें एक्टिंग में इंटरेस्ट आ गया। तभी इन्होंने एनएसडी में एडमिशन लिया। जिस वक्त Alok Nath एनएसडी में पढ़ रहे थे, उसी दौरान उनके बैचमेट्स थे एक्ट्रेस नीना गुप्ता और अन्नू कपूर। वहीं अनुपम खेर, सतीश कौशिक और पंकज कपूर जैसे एक्टर्स उनके सीनियर्स थे। 1980 में Alok Nath ने एनएसडी पास आउट कर लिया था और उसके बाद वो मुंबई आ गए थे। यहाँ पर वो पृथ्वी थिएटर्स, जहाँ पर अक्सर प्ले हुआ करते थे, वहाँ पर काफ़ी प्लेस किया करते थे और वहीं से उन्हें किसी ने नोटिस किया। पहली बार Alok Nath को चांस मिला ईयर 1982 की फिल्म गांधी में। ये फिल्म अकेडमी अवार्ड विनर है। साथ ही इस फिल्म में Alok Nath ने बाबूजी वाला नहीं बल्कि एक ऐसा किरदार निभाया था जिसे बात-बात पर गुस्सा आता है। इस फिल्म में नीना गुप्ता ने भी काम किया था। कहा जाता है कि अपने कॉलेज डेज से ही Alok Nath नीना गुप्ता के साथ रिलेशनशिप में थे। सारांश, मशाल, आज की आवाज़, ये वो फिल्में थी जिसमें Alok Nath छोटे-मोटे किरदार कर रहे थे, लेकिन उन्हें पहचान मिली छोटे पर्दे से। रमेश सिप्पी एक सीरियल बना रहे थे जिसका नाम था बुनियाद। इस सीरियल में Alok Nath ने हवेली राम जो लीड कैरेक्टर था वो निभाया। साथ ही इस फिल्म में एक और एक्ट्रेस थी अनीता कंवर, और इस सीरियल के दौरान काम करते हुए ही Alok Nath को अनीता के साथ प्यार हो गया और उन्होंने अनीता के साथ शादी कर ली।
इनफैक्ट इस सीरियल में नीना गुप्ता भी थी, लेकिन अब तक इन दोनों का रिलेशन टूट चुका था। कहा जाता है कि यही वो सीरियल है जिसने Alok Nath को टीवी इंडस्ट्री में एक जाना माना चेहरा बना दिया था। जिस वक्त Alok Nath ये सीरियल कर रहे थे उस वक्त उनकी उम्र थी तेईस साल और इस सीरियल में उन्होंने 80 साल तक का कैरेक्टर निभाया था। यही वो टाइम था जब ऑडियंस के दिल में उनके वो 80 साल और एक एजेड मैच्योर मैन वाला जो चेहरा था वो छप गया और उनके उस किरदार को काफी पसंद किया गया। लेकिन Alok Nath की प्लानिंग कुछ और थी। वो बाबूजी वाले किरदार नहीं करने आए थे, वो तो लीड एक्टर बनने आए थे। इसी दौरान उन्होंने एक फिल्म की। ये फिल्म एक बी ग्रेड फिल्म थी और इस फिल्म में Alok Nath ने काफ़ी बोल्ड सीन्स भी दिए थे। इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी टीना मुनीम। ये फिल्म थी कामाग्नि और ये फिल्म तब के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा बोल्ड फिल्म थी। इनफैक्ट इस फिल्म में काम करने के बाद Alok Nath के एक्टर बनने का सपना भी टूट चुका था, क्योंकि ये फिल्म बुरी तरह पिटी थी। इसके बाद Alok Nath को एक बहुत अच्छी फिल्म ऑफर हुई जिसे बॉलीवुड का एक सुपरस्टार डेब्यू करने जा रहा था। बात कर रहे हैं यहाँ पर आमिर खान की। आमिर खान इससे पहले होली फिल्म में काम कर चुके थे, लेकिन कयामत से कयामत तक एज अ लीड हीरो उनकी पहली फिल्म थी और इसी फिल्म में Alok Nath को बाबूजी वाला किरदार मिला। इसमें उनके किरदार का नाम था जसवंत सिंह। Alok Nath ने ये फिल्म साइन की। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपर हिट साबित हुई। इसके बाद ईयर 89 में जब बॉलीवुड का एक और superstar as a lead hero launch होने जा रहा था फिल्म maine pyar kiya से, तो इस फिल्म में भी Alok Nath ने एक अहम रोल निभाया था। इस फिल्म में वो सुमन के फादर के रोल में नजर आए थे और जिस तरह से इस फिल्म के लिए उनका किरदार लिखा गया था, वाकई में ये किरदार बहुत ही खूबसूरत किरदार था। पहले अपनी दोस्ती निभाता है, फिर एक स्ट्रिक्ट फादर बनते हैं, फिर एक स्ट्रिक्ट ससुर बनते हैं, सलमान खान को टेस्ट करते हैं और फाइनली अपनी बेटी को विदा करते हैं। जिस तरह से इस किरदार का फ्लो था इस फिल्म में, इस किरदार के बिना ये फिल्म वाकई में अधूरी रहती। कहना गलत नहीं होगा कि पिछली फिल्म से भी ज्यादा अच्छी भूमिका उनकी इस फिल्म में थी। लेकिन Alok Nath टाइपकास्ट नहीं होना चाहते थे। बाबूजी बाबूजी करके बहुत सारे रोल्स हो गए थे। इसी दौरान उन्होंने नेगेटिव रोल्स भी ट्राई किए। ईयर 90 में फिल्म षड्यंत्र में वो एक नेगेटिव किरदार करते हुए नजर आए। 92 में बोल राधा बोल, इसमें भी नेगेटिव किरदार किया था और आगे चलकर ईयर 98 में विनाशक में भी उन्होंने एक नेगेटिव किरदार किया। लेकिन जो तारीफ उनके बाबूजी वाले किरदारों की हो रही थी, वैसी तारीफ उन्हें नेगेटिव किरदारों में नहीं मिली। इसीलिए एक के बाद एक हर फिल्म में, हर टीवी सीरियल में बाबूजी का किरदार होता था तो उसके लिए Alok Nath को ही बुलाया जाता था। फिल्मों में तो अच्छा कर ही रहे थे, इसी दौरान उन्हें टीवी का सबसे पॉपुलर टीवी सीरियल भी ऑफर हुआ। ये टीवी सीरियल था तारा। इस टीवी सीरियल का लीड कैरेक्टर थी नवनीत निशान। साथ ही इस सीरियल में दीपक सेठ के किरदार में नजर आए थे Alok Nath. इनफैक्ट इस सीरियल की जो राइटर थी वो Alok Nath की एक बहुत क्लोज फ्रेंड थी। एक्चुअली Alok Nath की वाइफ और ये राइटर दोनों सेम कॉलेज में थी और कॉलेज फ्रेंड्स थी। यहाँ पर बात कर रहे हैं विंता नंदा की, जिन्होंने आगे जाकर Alok Nath पर हैरेसमेंट का आरोप लगाया था मीटू मूवमेंट के दौरान। इस टीवी सीरियल को शूट करते वक्त नवनीत निशान को कई बार शिकायत थी Alok Nath के बिहेवियर से। उन्होंने कई बार लोगों से कहा कि ये बहुत ही अजीब तरीके से पेश आते हैं, ड्रिंक करने के बाद ये बहुत ही बदतमीज हरकतें करते हैं। ऐसे में नवनीत निशान की बात तो सबने सुनी, लेकिन Alok Nath जो ऑलरेडी एक बहुत बड़े एक्टर थे टीवी और फिल्म इंडस्ट्री के, उनके खिलाफ नवनीत की बात कोई सुनने नहीं वाला था और जिन्होंने सुनी थी वो इतने बड़े नहीं थे कि Alok Nath के खिलाफ कुछ बात कर पाए। सबको अपनी जॉब की टेंशन थी, इसीलिए बात वहीं की वहीं रह गई। लेकिन कुछ लोगों ने नवनीत को ये आइडिया दिया कि तुम ये सब देखो और अगली बार का इंतजार करो, जब कभी ये ऐसा करेंगे तो हम उस चीज़ को रंगे हाथ पकड़ेंगे। तो एक बार सेट पर ऐसा ही दिन आया जब Alok Nath पी कर आए और उन्होंने नवनीत के साथ मिसबिहेव किया। उनका ये मिसबिहेवियर टीम में सभी ने देख लिया था और उसके बाद Alok Nath के खिलाफ चैनल को कंप्लेंट भी कर दी थी। उस टाइम के लिए Alok Nath को इस टीवी सीरियल से हटा दिया गया था, लेकिन कुछ ही दिनों बाद टीवी सीरियल की टीआरपीज गिरने लग गई। ऐसे में एक बार फिर से चैनल से विंता नंदा और उनकी टीम की मीटिंग हुई और फिर कहा गया कि सीरियल में एक टाइम लैप आएगा, कुछ नई स्टोरी जोड़ेंगे, कुछ नए किरदार जोड़ेंगे और उसके साथ एक पुराना किरदार भी जुड़ेगा, वो थे Alok Nath. ये सुनने के बाद नवनीत निशान इस सीरियल में काम करने को ही तैयार नहीं थी। फाइनली Alok Nath तो नहीं निकले, वो तो फिर से सीरियल में आ गए और नवनीत निशान जो अपने करियर में अच्छा कर रही थी, उन्हें इस परेशानी के कारण ये सीरियल छोड़ना पड़ा था। इनफैक्ट कुछ टाइम बाद तो Alok Nath और विंता नंदा का रिलेशन भी खराब हो गया था और Alok Nath के कंप्लेंट के कारण ही विंता नंदा के दूसरे और भी सीरियल जो थे वो सारे चैनल ने कैंसिल कर दिए थे। फिर प्रोफेशनल रिश्ता तो नहीं था, लेकिन अभी भी विंता नंदा Alok Nath के वाइफ की फ्रेंड थी। इसी दौरान Alok Nath के घर पे एक पार्टी हुई। उस दिन उनकी वाइफ मौजूद नहीं थी। विंता नंदा उस पार्टी में गए अपने कुछ दोस्तों के साथ, उन्होंने ड्रिंक भी की और रात के दो बजे वो Alok Nath के घर से निकली थी। उनका कहना है कि जिस वक्त वो उस घर से निकली तब किसी ने उनसे ये तक नहीं कहा कि हम तुम्हें ड्रॉप कर देते हैं। ऐसे में जब सुनसान रास्ते पे वो अकेली जा रही थी तो पीछे से Alok Nath गाड़ी लेकर आए और उसके बाद उन्होंने विंता को और ड्रिंक कराई। वेल, विंता कहती है कि उस दिन शराब में कुछ मिलाया था, यही कारण है कि वो घर पे जाकर सोई और अगली दोपहर उनकी नींद उड़ी। जब वो उठी तो उन्होंने देखा कि उनकी बॉडी पर बहुत सारे निशान हैं और उन्हें समझ आ गया कि नशे की हालत में उनके साथ कुछ हुआ है। विंता नंदा ने इस चीज के खिलाफ कंप्लेन करना चाहिए, लेकिन लोगों ने सुनना ही नहीं चाहा। इनफैक्ट एक टाइम बाद तो ऐसा हो गया था कि उन्हें ही काम मिलना बंद हो गया था। यही कारण था कि उस इंसिडेंट को विंता नंदा ने अपनी लाइफ का एक बहुत गंदा पल कहकर भुलाना शुरू कर दिया। जिस वक्त Alok Nath के कारण कुछ एक्ट्रेसेस अपने करियर को छोड़ रही थी, वो काम नहीं कर रही थी, उसी दौरान Alok Nath हर तरफ से बिजी थे, भले ही टीवी हो या फिर बड़ा पर्दा हो। इस दौरान Alok Nath हमें नजर आए फिल्म शोला और शबनम में, विश्वात्मा में, साथ ही दीवाना फिल्म में भी वो नजर आए। और उसके बाद ईयर 94 में जिस फिल्म में Alok Nath नजर आए, वाकई में उस फिल्म से उन्हें ऑफिशियल sanskari बाबूजी कहा जाने लगा। इनफैक्ट इस फिल्म में वो थे तो एक कैरेक्टर ही, लेकिन वो कैरेक्टर भी इतना दमदार था कि उस कैरेक्टर के ऊपर एक गाना भी पिक्चराइज किया था और उसका भी एक लव ट्रायंगल था। ये कैरेक्टर था कैलाश नाथ का। फिल्म hum aapke hain koun ने बॉक्स ऑफिस के सभी रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। ये फिल्म थिएटर्स में एक साल तक चली और लोगों के बीच में एक आदर्श बाबूजी आ चुके थे, जी हाँ, Alok Nath के रूप में। टीवी के पर्दे पर और फिल्म इंडस्ट्री में Alok Nath के काफ़ी अच्छे रिलेशंस हो गए थे। जैसे कि अगर बात करें राजश्री से, तो उनकी ज़्यादातर फिल्मों में, इनफैक्ट मैं कहूँगी हर फिल्म में Alok Nath के लिए तो एक कैरेक्टर होता ही था, फिर भले ही वो हम साथ साथ हो या vivah फिल्म हो। पर हम साथ साथ हैं की बात हो रही है तो इस दौरान भी एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था जब Alok Nath ने इस फिल्म की एक असिस्टेंट कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर के साथ बदतमीज़ी की थी। ये कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर Alok Nath को उनका कॉस्ट्यूम देने गई थी। उस वक्त Alok Nath नशे में थे और उन्होंने उस कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर को पकड़ने की कोशिश की। जैसे तैसे उसने अपने आप को बचाया और वो वहां से भाग गई। एक बार के लिए उसे लगा कि वो सूरज बड़जात्या से इस चीज़ की शिकायत कर दे, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई क्योंकि Alok Nath इतनी बड़ी पर्सनालिटी, साथ ही उनके बड़जात्या के साथ बहुत अच्छे रिश्ते थे, इसीलिए उस असिस्टेंट ने उस टाइम चुप रहना ही ठीक समझा। परदेस, ताल, एक के बाद एक फिल्मों से Alok Nath अच्छी खासी परफॉर्मेंस दे रहे थे और वो उन चंद एक्टर्स में से हो गए थे जो टाइपकास्ट होने के बावजूद सक्सेसफुल हो रहे थे, यानी कि टाइपकास्ट होना उनके लिए लकी साबित हुआ। लोगों ने उन्हें बाबूजी का टैग दे दिया, यानी कि उन्हें पिता के, अंकल के, चाचा के ऐसे रोल्स ऑफर होने लगे। और जहाँ तक हमारी हिंदी फिल्मों की बात है तो हर एक फिल्म में, हर एक टीवी सीरियल में इस तरह का कैरेक्टर तो होता ही है और ऐसे कैरेक्टर्स में माहिरी Alok Nath ला चुके थे। फिल्मों में ही नहीं, टीवी पर भी हिट थे। रिश्ते, अस्तित्व, वो रहने वाली महलों की, ये सभी सीरियल्स काफ़ी पॉपुलर हुए और Alok Nath हमें इन सभी सीरियल्स में नजर आए। Alok Nath वाला बाबूजी वाला कैरेक्टर इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो गया था कि उन्होंने अपने इंटरव्यू में बताया कि जैकी श्रॉफ और अनिल कपूर, जो कि उनसे उम्र में काफ़ी बड़े हैं, उन एक्टर्स के भी पिता का रोल वो कर चुके हैं। ये 2014 आते आते Alok Nath इस तरह से पॉपुलर हो गए जैसे कि फिल्म इंडस्ट्री का कोई सुपरस्टार हो। ये वो टाइम था जब इंटरनेट अपनी चरम सीमा पर था, सोशल नेटवर्किंग साइट्स बहुत पॉपुलर हो रही थी और इसी दौरान मीम्स आने शुरू हुए थे और Alok Nath पर एक के बाद एक इतने ज़्यादा मीम्स बने कि वो बहुत ही पॉपुलर हो गए। Alok Nath ने भी इन मीम्स को पॉजिटिवली ही लिया और उन्होंने कहा कि इससे मुझे पॉपुलैरिटी ही मिल रही है, इसीलिए मुझे इन मीम्स से कोई तकलीफ नहीं है। इनफैक्ट जब ये मीम्स इतने वायरल हो रहे थे तब Alok Nath ने रैपिंग भी की, वो एक सॉन्ग में भी नजर आए और साथ ही उनका एक शो भी शुरू हुआ था जिसका नाम था sanskari. कहा जा रहा था कि इस शो के थ्रू Alok Nath अब अपनी इमेज को चेंज कर रहे हैं, वो sanskari से अब थोड़े से कूल और मॉडर्न बाबूजी बन रहे हैं। वेल, जब ऐसी खबरें आई थी तो एकता कपूर एक फिल्म बना रही थी। ये फिल्म थी क्या सुपर कूल हैं हम, और इस फिल्म में तुषार कपूर के होने वाले ससुर का किरदार उन्होंने Alok Nath को ऑफर किया था। ये किरदार डबल मीनिंग जोक्स करता है, ये किरदार अडल्ट कॉमेडी भी करता है और इसीलिए उन्होंने ये रोल Alok Nath को ऑफर किया ताकि उनकी इमेज चेंज हो जाए। लेकिन तब Alok Nath ने इस रोल को करने से मना कर दिया क्योंकि उनका कहना था कि वो अब तक sanskari बाबूजी के नाम से ही जाने जाते हैं, उनका चेहरा आते ही लोगों को वो बाबूजी वाली फीलिंग आती है, इसीलिए अब वो अपनी इस इमेज को नहीं तोड़ना चाहते हैं और फाइनली उन्होंने इस रोल को रिजेक्ट किया। sanskari बाबूजी कहने वाले Alok Nath ने तब सबको शॉक कर दिया जब इंडस्ट्री में मी टू मोमेंट आया। तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर का नाम लिया था और उसी दौरान बॉलीवुड के कई एक्टर्स पर मी टू का आरोप लगा था, जैसे कि रजत कपूर, डायरेक्टर विकास बहल, साथ ही साजिद खान, इन सब का मी टू में नाम आया और जिन जिन प्रोजेक्ट्स पर ये काम कर रहे थे उन सभी प्रोजेक्ट्स से तब उन्हें इंस्टेंटली हटा दिया गया था। इसी दौरान Alok Nath का नाम भी मी टू मूवमेंट में आया और ये बहुत ही शॉकिंग बात थी क्योंकि हमारी इंडियंस ऑडियंस अब तक इन्हें आदर्शवाद और sanskari रूप में देख रही थी। ऑडियंस को इनके पर्दे के पीछे की सच्चाई जरा भी मालूम नहीं थी और ये बातें ऑडियंस के लिए बहुत ही शॉकिंग थी जब विंता नंदा ने Alok Nath पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का आरोप लगाया। इसके साथ ही नवनीत निशान का भी नाम आया। साथ ही एक्ट्रेस संध्या मृदुल ने भी अपना एक इंसिडेंट शेयर किया जब उन्होंने बताया कि वो एक शॉर्ट फिल्म में Alok Nath के साथ काम कर रही थी, उनकी बेटी का किरदार कर रही थी और तब एक दिन पीने के बाद Alok Nath ने उनके साथ बदतमीजी करने की कोशिश की और उसके बाद कई बार उन्होंने संध्या मृदुल के करीब जाने की कोशिश की। संध्या इतनी डर गई थी कि वो उस पूरी फिल्म की शूटिंग के दौरान अपनी हेयर ड्रेसर के साथ ही रूम में सोती थी। वेल, लिस्ट यहाँ पर ख़त्म नहीं हो रही है। दीपिका आमीन जो एक्ट्रेस है उन्होंने भी कहा था कि एक सीरियल की शूटिंग के दौरान Alok Nath का उनके साथ भी ऐसा ही बिहेवियर था।
Alok Nath ने उनके साथ भी छेड़छाड़ करने की कोशिश की और जब दीपिका ने इसके खिलाफ शिकायत की तो आलोक को कुछ समझाने के बजाय वहां पर सेट और यूनिट के लोग दीपिका को अपने रूम में जल्दी जाने को कहते थे। और यही वो टाइम था जब वो कॉस्ट्यूम डिजाइनर जिसके साथ hum sath sath hai फिल्म के दौरान Alok Nath ने बदतमीजी की थी, उसने भी अपना ये इंसिडेंट शेयर किया। वेल, अगर बात करें एक्ट्रेस भाग्यश्री की, जिन्होंने उनकी बेटी का किरदार निभाया था, उनका भी Alok Nath पर रिएक्शन आया था। उन्होंने कहा था कि मैंने ऐसा उनके बारे में सुना है, हालांकि मेरे साथ उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया है, लेकिन वो ड्रिंक करने के बाद एक अलग ही पर्सनालिटी बन जाते हैं और अगर ये एक्ट्रेसेस ऐसा कह रही है तो ऐसा ज़रूर हुआ होगा। बात करें एक्ट्रेस हिमानी शिवपुरी की, जो एनएसडी में Alok Nath की जूनियर रह चुकी है और hum aapke hain koun जैसी फिल्म में उनके साथ काम कर चुकी है, उन्होंने भी कहा कि एक बार एनएसडी के टाइम पर Alok Nath ने उनके साथ भी ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी, जब ड्रिंक करके वो ज़बरदस्ती उनके रूम में घुस आए थे। फाइनली हिमानी शिवपुरी को चिल्लाना पड़ा और तब जाके लोगों ने आकर Alok Nath को उनके रूम से बाहर निकाला। जहां एक तरफ एक के बाद एक Alok Nath पर आरोप लग रहे थे, तभी Alok Nath का इस पर रिएक्शन आता है और वो कहते हैं कि इन सब लोगों को कहने दो, और जहां तक बात है विंता नंदा की तो उसे मैं जानता हूं, लेकिन वो जो ये कह रही है वो बिल्कुल झूठ है। विंता नंदा ने Alok Nath के खिलाफ ओशीवारा पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट की, ये मामला कोर्ट तक पहुंच गया। विंता नंदा हालांकि उस इंसिडेंट से जुड़े कुछ सबूत नहीं दे पाई, इसीलिए पुलिस अब इस केस को बंद करने की बात कर रही है। वहीं कोर्ट में Alok Nath ने अपना पक्ष रखते हुए कहा है कि विंता नंदा उनकी वाइफ की फ्रेंड थी, ये उन्हें शादी से पहले ही जानते थे, ये तीनों साथ में काम कर रहे थे और उसी दौरान Alok Nath से अनु से शादी कर ली और विंता नंदा अकेली रह गई। विंता नंदा अंदर ही अंदर Alok Nath से प्यार करती थी और उनका वन साइडेड लव था जो कि पूरा नहीं हो पाया और उसी का बदला विंता नंदा आज निकाल रही है। इस पूरे मामले के साथ टीवी एसोसिएशन ने Alok Nath को बैन कर दिया, इंडस्ट्री में किसी ने भी उन्हें काम देने से मना कर दिया। इसी कारण Alok Nath एक फिल्म कर रहे थे जिसका नाम था मैं भी। टीवी एक्टर इमरान खान इस फिल्म के प्रोड्यूसर और इस फिल्म में Alok Nath एक जज का रोल कर रहे थे और ये फिल्म मी टू मूवमेंट पर ही बनी थी। लेकिन Alok Nath का नाम मी टू मूवमेंट में आते ही इस फिल्म को डिस्ट्रीब्यूटर्स नहीं मिले और ये फिल्म अटक गई। इसके साथ ही उसी टाइम Ajay Devgn की एक फिल्म आई थी, ये फिल्म थी दे दे प्यार दे, और इस फिल्म में भी Alok Nath थे। इस फिल्म में Alok Nath को देखते ही लोगों का Ajay Devgn की तरफ बहुत बुरा रिएक्शन आया। लोग बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट थे क्योंकि जहां पर Ajay Devgn ने एक तरफ मी टू मूवमेंट में अपना स्टैंड लिया था, उन्होंने कहा था कि मेरी कंपनी में किसी भी फीमेल एम्प्लॉय को इस तरह की तकलीफ होएगी तो मैं उसका जिम्मेदार रहूंगा। वहीं एक तरफ वो एक रेपिस्ट को अपनी फिल्म में काम दे रहे थे क्योंकि दे दे प्यार दे के प्रोड्यूसर भी Ajay Devgn ही थे।
ऐसे में Ajay Devgn से बहुत सवाल किए गए कि वो Alok Nath के साथ काम क्यों कर रहे हैं। तब Ajay Devgn ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि इस फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी थी और उसके बाद इन पर मीटू के आरोप लगे। हमने एक बार सोचा भी कि उन सारे सीन्स को रिप्लेस कर दिया जाए, लेकिन उसके लिए चार से पाँच एक्टर्स थे जिन सबकी डेट्स चाहिए थी। फिल्म पूरी शूट हो चुकी थी और वो डेट्स अब एक्टर्स की मिल नहीं रही थी, सब अपने दूसरे दूसरे प्रोजेक्ट्स पर निकल चुके थे, इसीलिए वो पोर्शन शूट नहीं हो पाए और फिल्म को Alok Nath के साथ ही रिलीज करना पड़ा। वो कहते हैं कि अगर किसी ने भी कुछ किया है तो ऐसे लोगों को वो ज़रा भी समर्थन नहीं देंगे, लेकिन हाँ, दे दे प्यार दे में Alok Nath के साथ काम करने पर Ajay Devgn को लेकर काफ़ी सवाल खड़े हुए थे। Alok Nath ने हर बार अपने किरदारों से प्रूव किया है कि वो एक्टिंग में तो माहिर है ही, लेकिन अगर खबरों की माने और पर्सनल लाइफ की अगर बात करें तो Alok Nath का ये चेहरा किसी को नहीं मालूम था और ये मालूम पड़ा इतना लेट ईयर 2018 में। वेल, अगर Alok Nath ने ऐसा किया है तो वो तो गलत है ही, लेकिन आपको नहीं लगता है कि वो एक्ट्रेसेस जिन्होंने खुल के बात नहीं की, जो सामने नहीं आई, जिस कारण एक के बाद एक कितनी सारी एक्ट्रेसेस के साथ ये सब हुआ, ये हरकतें वहीं रुक जाती अगर इनमें से एक भी एक्ट्रेस उस टाइम आवाज़ उठा देती। लेकिन कहते हैं ना कि उस टाइम इतना सोशल मीडिया भी नहीं था, इसीलिए इनकी आवाज़ सही रास्ते निकल ही नहीं पाई। वेल, आपका क्या मानना है, अगर किसी लड़की के साथ ऐसी हरकत होती है तो क्या इसमें जिसने की है सिर्फ वो ही जिम्मेदार होता है, या जो लड़की जिसके साथ ये हुआ है उसने किसी को नहीं बताकर ये बात छुपा कर भी एक गलती की है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। कब क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.